हेलो विवर्स अनाना क्रेशन्स में आपका स्वागत हैं आज हम बनाना सीखेंगे होम में पोमेग्रेनेट फीस क्रीम ये क्रीम हमारे चेहरे से डाग दब्य अटाता है पिग्मेंटेशन दूर करता है हमारी सावली तरचा गोरी हो जाती है इस क्रीम को लगाने से डार सरकस दूर होते हैं और पिग्मेंटेशन भी दूर हो जाता है तो चलो इसे बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पोमिग्रेनेट जूज रोज वाटर आमन्ड ओइल ग्लेसरीन कॉर्ण फ्लोर और बेस्क क्रीम बस तो चले इसे बनाने का तरीका देखते हैं सबसे पहले हम पोमिग्रेनेट को चील कर उसके दाने अलग करके उसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे और उसे किसी स्ट्रेनर की मदद से छान कर उसका जूस तैयार कर लेंगे है ना सबसे पहले हम ये दो टीस्पून बेस्क्रीम लेंगे है ना दो टीस्पून से बेस्क्रीम लेंगे अब हम इसमें एक टी स्पून गुलाब जल डालेंगे इसके बाद हम इसमें एक टी स्पून ग्लैसरिन डालेंगे इसके बाद हम इसमें एक टी स्पून ओमन डालेंगे इन सब को अच्छी तरह से मिक्स करके एक स्मूज सा पेस्ट बनाएंगे इसके बाद अब हम इसमें दो टी स्पून कॉर्ण फ्लोर लेंगे एक दो टी स्पून इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करते तमाम इंग्रीडिन्स को एक साथ मिक्स करना है इसके बाद अब हम इसमें पोमेग्रेनेट जूस डालेंगे यह जूज हम इसमें तीन टीस्पून डालेंगे इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसमें दो ड्रॉप फूट कलर डालेंगे ताकि इसे एक अच्छा सा कलर मिल चके हैं इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह देखिए यह हमारा होम मेट कोमे ग्रेनेट क्रेम बनकर तयार है देखिए कितना अच्छा बना है अब हम इसे अपनी स्कीन पर लगा कर ट्राय करते हैं यह देखिए कितना अच्छा नौन ग्रेजी ओमे ग्रेनेट क्रेम बनकर तयार है इस क्रेम को हम रेफरिजरेटर में 15-20 दिन रख सकते हैं और रूम टेंपरेचर पर इसे 10-12 दिन आराम से चल जाता है अब हम इसे इस कंटेनर में ट्रांसफर कर लेंगे आपके पास जो भी जैसा भी कंटेनर है आप उसके अंदर इसे ट्रांसफर कर सकते हैं समझें तो आप भी अपने घर होम मेट पोमेग्रेनेट फेस क्रीम बनाएए और अपने अनुभो अनाना क्रीशन्स के साथ शेयर किजिए एक बार फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक यू